हेलो एवरीवन, कैसे हैं सभी? उम्मीद करता हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे। Today is seventeenth of March 2023 और डे है आज फ्राइडे। तो जैसा कि आप सभी को पता ही है कि आजकल जो वो term 2 के जो वो एग्ज़ाम चल रहे हैं, ठीक है, चाहे वो टेंथ क्लास के हो चाहे वो ट्वेल्थ क्लास के हो, ठीक है, बोर्ड के एग्ज़ाम की मैं बात कर रहा हूँ। तो आजकल ना बहुत सारे बच्चों के जो वो कमेंट्स आ रहे हैं कि ये जो weightage_marks हैं वो जो वो कैसे आ रहे हैं, weightage_marks वो क्या होते हैं, ठीक है। आपका 50 मार्क्स का पेपर हुआ, आपने जो 50 में से जो वो जैसे मान लो यहाँ पे 45 लिए, फिर ये 36 जो वो कैसे बन गया, ठीक है। हालाँकि, आ, पहले भी जो वो मैं दो, आ, पार्ट में, दो वीडियो में जो वो पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ कि weightage_marks जो वो कैसे जो वो हम लोग निकालते हैं, कैसे जो वो, आ, weightage_marks वो क्या होता है, कैसे उसको कैलकुलेट किया जाता है और कितने मार्क्स जो वो आपको चाहिए, ठीक है। वो सभी बातें हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन बहुत सारे कमेंट्स आने के बाद जो वो मैंने सोचा कि क्यों ना एक बार फिर से जो वो आपको जो वो एक बार फिर से बताया जाए कि weightage_marks वो क्या होते हैं, कैसे जो उसको कैलकुलेट करते हैं। इस वीडियो में हम लोग जो वो यही डिस्कस करेंगे कि आपके, आ, जो भी कमेंट्स हैं, बहुत सारे बच्चों का ऐसा, आ, ऐसे क्वेश्चन है कि हमारे जो वो जैसे मान लो 45 जो वो हमने ले लिए 50 में से, ठीक है, तो हमें जो वो कितने चाहिए, मतलब कि term 2 में जो वो हमें कितने नंबर चाहिए त-, ताकि हमारे जो वो 95% आ जाए। या कईयों के तो ऐसे क्वेश्चन है, ठीक है, जो पढ़ते नहीं है बिल्कुल भी, उनके मैसेज ऐसे हैं कि हमारे ना फर्स्ट टर्म में जो वो, आ, हम फेल हो गए, ठीक है, मान लो 50 में से आपके नंबर जो वो 10 से कम ही आए, 8 नंबर आए, तो आप फेल हो गए। अब वो पूछ रहे हैं कि हमें कितने नंबर लेना पड़ेंगे term 2 में, क्या ताकि हम, अ, दोनों term 1 term 2 में जब, अ, मतलब कि जब दोनों का सम होगा, ठीक है, तो वो, तब जो वो हम लोग पास हो जाएँ, ठीक है। तो वो ठीक है आप जो वो, लेकिन आप मेहनत करिए, आपको मेहनत का फल जो वो ज़रूर मिलेगा। लेकिन आपके ऐसे भी क्वेश्चन है कि आपको जो कितने नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन सभी बातों का जो वो आप वैसे पहले भी जो मैं बता चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखे तो आप उनको भी जा करके देख सकते हैं। दो पार्ट में हमने देख चुके हैं। बहुत सारे आपके कमेंट है, जैसे मैं आपको बताता हूँ कि यूट्यूब भी जो वो मुझे लगता है कि सबसे पहले जब वो हमारी वीडियो, अ, कोई बता रहा है तभी जो मुझे लगता है बहुत सारे कमेंट्स जो वो आ रहे हैं। अ, जैसे अगर मैं यूट्यूब पर जो वो सर्च करूँ डब्ल्यू ई आई, देखिए weightage_marks मीनिंग आ रहा है यहाँ पे ना, मीनिंग इन hp board, तो hp board की ही हमने बात की थी। अ, वैसे अगर आप किसी दूसरे बोर्ड से हैं तो भी आप देख सकते हैं कि वेटेज वो कैसे निकालते हैं, ठीक है। अ, देखिए सीधा सा मतलब ये होता है कि जिसको weightage_marks का पता नहीं चला है, इसका मतलब उसका बेस ही क्लियर नहीं है, उसको परसेंटेज के बारे में पता नहीं है, ठीक है। तो, अ, देखिए weightage_marks तो मुझे लगता है वीडियो भी मुझे लगता है सबसे पहले हमारी ही आएगी यहाँ पे weightage_marks, तो इस पर मैंने क्लिक किया तो ये देखिए, सबसे पहले जो वो यही वीडियो है जिसमें जो वो यहाँ पे बाईस हज़ार के आसपास जो वो व्यूज़ है और बहुत सारे कमेंट है, ठीक है। डेली जो वो बहुत सारे कमेंट आते हैं। और दूसरी वीडियो भी जो सेकंड टाइम जो वो हमने दो महीने पहले, ठीक है, पिछले वाली तो काफ़ी पुरानी है, एक साल पहले की है। और ये जो लेटेस्ट बनाई थी इसमें मैंने बताया था कि आप कैसे कैलकुलेट करेंगे, लेकिन अगर आपने, लेकिन फिर भी आपको डाउट्स है, ठीक है, तो आज हम बिल्कुल बेसिक से देखेंगे कि परसेंटेज का मतलब क्या होता है और वेटेज जो वो एक्चुअल में ये बनाई कैसे और कैसे इसका यूज़ किया जाएगा, कैसे जो वो ऐड होंगे, ठीक है, वो सभी बातें डिस्कस करेंगे। आप जो वो एकदम बिल्कुल आ, आ, बिल्कुल कहीं अकेले में जा कर के जब वो बैठें, फिर जो वो देखें कि हमें परसेंटेज का मतलब पहले समझें कि परसेंटेज का मतलब क्या है, फिर वेटेज को समझें कि वेटेज जो वो एक्चुअल में निकाली क्यों जा रही है उसको समझें, फिर जो वो आप समझें कि आ, कैसे जो वो हम लोग पास हो सकते हैं, कितने परसेंट जो वो हमें पास होने के लिए चाहिए, कितने जो वो अगले टर्म में आने चाहिए ताकि हमारे हंड्रेड परसेंट हो जाए, ठीक है। तो आ, मतलब जितने भी जितने भी आपको चाहिए, तो आ, इसी को ही आज हम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत सारे कमेंट्स वो आपको देखने के मिले हैं, इसमें ज़्यादा तो व्यूज़ नहीं है क्योंकि ये वीडियो वो बहुत बच्चों ने नहीं देखा है, लेकिन ये वाला देखा है बहुत सारे बच्चों ने। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए जैसे बहुत सारे कमेंट जो वो आपको यहाँ पे देखने के मिलेंगे। प्रीवियस ईयर के ग्यारह महीने पहले का है, बहुत पुराना है। सर ड्राइंग में कितना नंबर चाहिए पास होने के लिए? अरे ड्राइंग की बात हो रही है। देखिए how did you calculate the weightage, देखिए कि वेटेज कैसे, हालांकि मैंने एक एक को जो वो आ, आपको रिप्लाई देने की कोशिश की है और आपने जो वो व्हाट्सएप पे बहुत सारे मैसेज किए हुए हैं, ठीक है। कईयों को कईयों का आंसर जो वो मैं नहीं रिप्लाई नहीं दे पाया हूँ क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ जाएंगे तो सबको रिप्लाई देना जो वो पॉसिबल नहीं है, इसलिए मैंने सोचा कि एक पार्ट जो वो और बनाते हैं और इसको जो वो मैं एक बार फिर से जो वो आपको बताऊंगा कि वेटेज जो वो क्या होती है, कैसे कैलकुलेट करते हैं। फिर एक बार अगर आप खुद समझ गए ना तो मुझे लगता है कि आप औरों को भी बता सकते हैं कि वेटेज वो ऐसे निकलती है, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन ये है, पूछा है कि सर मेरे ट्वेल्थ फर्स्ट टर्म परसेंटेज सिर्फ एट्टी परसेंट बन रही है, तो विदाउट असेसमेंट बन रही है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो नाइन्टी फाइव ये अच्छी बात है कि आप कुछ बड़ा सोच रहे हैं कि नाइन्टी फाइव परसेंट के लिए कितना चाहिए हमें, ठीक है। सर पेपर में forty not fifty marks obtained, ठीक है। तो इस सभी जो वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे, जिसको भी यहाँ पे रिप्लाई नहीं मिला है प्लीज़ रिप्लाई। तो कईयों के मैसेज वो व्हाट्सएप पे भी आए थे, उनको मैंने कोशिश की है रिप्लाई देने की। तो यहाँ बहुत सारे मैसेज हैं जो कि मैं अभी बहुत सारे पढ़ भी नहीं पाया हूँ। तो मुझे लगता है कि सभी के ऐसे डाउट्स होंगे कि वेटेज क्या है, वेटेज कैसे निकालते हैं, कितने परसेंट आपको चाहिए, ठीक है, पास होने के लिए। तो वही क्वेश्चन है आपके मेरे ख्याल से। तो क्यों ना हम लोग जो वो एक बार अच्छे से जो वो इसको समझें कि वेटेज क्या होता है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो ना आप जो वो परसेंट का मतलब समझो, मैं ना वाइट बोर्ड ही ओपन कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से क्लियर जो वो दिखाई दे। और आज के बाद जो वो आपके कोई कमेंट्स जो वो नहीं आने चाहिए। इस आ, वीडियो को देखने के बाद जो वो आ, आ, मुझे जो वो आप मैसेज मत करिएगा, क्योंकि आपने जब अगर वीडियो को ध्यान से देखा तो मेरे ख्याल से आज के बाद जो वो प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। सबसे पहले परसेंटेज को समझिए बिल्कुल बेसिक से, और अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करें तो भी आप परसेंटेज को अच्छे से समझिए, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है।
देखिए परसेंट का मतलब क्या है, ये है परसेंट का सिंबल, ठीक है। तो मैं ये लिखा मैंने percent P E R C E N T, ठीक है, परसेंट। पर का मतलब है अपॉन, बटा जिसको आप बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। और सेंट का मतलब है सेंचुरी, आपने सुना है सेंट, सेंट का मतलब है हंड्रेड, ठीक है, सेंट मतलब हंड्रेड। तो परसेंट का मतलब सीधा सा हो गया कि देखिए परसेंट आपको पता ही है पहले से ही, परसेंट मतलब हंड्रेड में से, परसेंट मतलब हंड्रेड में से, तो इसका परसेंट का मतलब है बटा में सौ, सीधा सा इसका मतलब ही हुआ पर, पर बोलते हैं ना, पर सेंटीमीटर, पर सेंटीमीटर क्यूब ऐसे बोलते हैं ना आप, तो वही है एक प्रकार से। परसेंट का मतलब है हंड्रेड में से, मतलब कि जिसके बटा में सौ है वो परसेंट है, ठीक है। ऐसे आप इसको समझिए फिलहाल के लिए। देखिए परसेंट का मतलब यही है सीधा सा कि आप हंड्रेड में से बता रहे हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं अगर बोलूँ कि मुझे जो वो हंड्रेड में से ना सेवेंटी फाइव नंबर आए, ठीक है। अब चलो मैंने तो यहाँ पे हंड्रेड में से ही लिया, ठीक है, हंड्रेड में से सेवेंटी फाइव नंबर आए। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि परसेंट भी जो वो हंड्रेड में से ही हम लोग देखते हैं, परसेंट भी हंड्रेड में से देखते हैं। इसका मतलब है कि नीचे हंड्रेड तो है ही पहले से ही, तो क्या मैं इसको सेवेंटी फाइव परसेंट लिख सकता हूँ? यस बिल्कुल, इसको मैं सेवेंटी फाइव परसेंट लिख सकता हूँ क्योंकि नीचे हंड्रेड है, यही तो है इसका मतलब। जब मैं फ्रैक्शन में को जो वो ऐसे न्यूमिनेटर अपॉन में डिनोमिनेटर ऐसे लिखता हूँ तो इसका मतलब है डिनोमिनेटर में से जो वो न्यूमिनेटर है, मतलब कि हंड्रेड में से सेवेंटी फाइव जो वो आपको मार्क्स मिले हैं। अगर हम मार्क्स की बात करें, अगर कोई और जो वो टर्म है तो वैसे जो आप इसको आ, आ, सोच सकते हो, ठीक है। तो हंड्रेड में से सेवेंटी फाइव इसका मतलब है, और हंड्रेड का मतलब है सेवन, देखिए मैंने बोला परसेंट का मतलब क्या है, परसेंट का मतलब है अपॉन में हंड्रेड, तो सेवेंटी फाइव के अपॉन में हंड्रेड है, तो क्या मैं इसको ऐसे बोल दूँ कि सेवेंटी फाइव मल्टीप्लाई में क्या हो रहा है वन अपॉन हंड्रेड, और ये जो वन अपॉन हंड्रेड है यही तो बोला मैंने कि वन अपॉन हंड्रेड क्या है, यही तो परसेंट है, अपॉन में हंड्रेड, किसके अपॉन में हंड्रेड, ऊपर कुछ नहीं है तो वन है, तो वन के अपॉन में हंड्रेड ही क्या है, परसेंट है। तो सेवेंटी फाइव और परसेंट का मतलब क्या है, परसेंट का मतलब है वन अपॉन हंड्रेड, ठीक है। तो वन अपॉन हंड्रेड को मैंने परसेंट बना दिया, ये परसेंटेज वो ऐसे ही ऊपर से नहीं आया है, ठीक है, ऊपर से टपक के नहीं आया है, ये परसेंटेज वो वन अपॉन हंड्रेड का परसेंट बन गया यहाँ पे, तो तभी जो वो सेवेंटी फाइव परसेंट बना, ठीक है। आई होप आप समझ पा रहे हैं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो अब आप समझिए, अगर मैंने बोला कि सेवेंटी सॉरी हंड्रेड में से मैं बोल रहा हूँ, अब देखिए आपको सीधे से जो वो, जैसे मान लो पाँच नंबर का टेस्ट हुआ आपका, पाँच नंबर का टेस्ट हुआ, मैक्सिमम मार्क्स वो आपके फाइव है, मैक्सिमम मार्क्स फाइव है, ठीक है। आपने जो वो आ, लिए आ, कितने नंबर, थ्री नंबर लिए मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, आपने कितने नंबर लिए, आपने लिए तीन नंबर, ठीक है। तो क्या जो वो आपने फाइव में से थ्री लिए, तो क्या मैं इसको थ्री अपॉन फाइव लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ। आपने ए है ऑब्टेन मार्क्स, ठीक है, ये आपने लिए। अभी हम वेटेज के मार्क्स बात नहीं कर रहे हैं, अभी मैं सिर्फ इतना समझा रहा हूँ कि आपने जो वो आ, कितने मार्क्स लिए, पाँच में से तीन मार्क्स लिए, तो मैं क्या इसको फ्रैक्शन में ऐसे लिख सकता हूँ कि आपने जो वो फाइव में से थ्री मार्क्स लिए, बिल्कुल सही बात है, फाइव में से थ्री, थ्री अपॉन फाइव, ठीक है। जैसे मान लो फिफ्टी, जैसे मान लो हंड्रेड नंबर का आपका पेपर है, आपने सेवेंटी फाइव लिए, तो क्या मैं इसको सेवेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड लिख दूँ? तो यस बिल्कुल लिख सकता हूँ, ठीक है। अब देखिए आपका नंबर, आपका जो पेपर है ना वो जो वो फाइव मार्क्स का ही हुआ, ठीक है, तो आपने कितने लिए, तीन लिए।
अब अगर मैं आपको बोलूँ कि अगर मैं बोलूँ कि आपका न, आ, आपने जो वो पाँच में से तीन नंबर लिए, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसको परसेंट में चेंज करूँ। अब देखिए अगर मैं इसको परसेंट में चेंज करूँ ना, मतलब कि इसके साथ जो वो परसेंट लगाऊँ, मतलब कि थ्री अपॉन फाइव को ना मैं परसेंटेज में चेंज कर दूँ, ठीक है, मतलब कि परसेंटेज जो वो अब क्या होगा, परसेंटेज लगाना है। अब देखिए परसेंटेज हटाना नहीं है, परसेंटेज लगाना है। अब परसेंटेज का मतलब तो हंड्रेड है डिवाइड में, लेकिन जब आपने ना अ, अ, मतलब कि लगाना है ना परसेंटेज, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड करना पड़ेगा। अब देखिए मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, अब आप समझ रहे होंगे अगर मल्टीप्लाई हंड्रेड किया ना, अच्छा ऐसे ना समझ के ना दूसरे तरीके से समझिए। जैसे मान लो फिर से मैं लिख लिया, अब आपको पता है कि थ्री अपॉइंट फाइव कहाँ से आया, पाँच में से आपने तीन नंबर लिए। अब अगर मैं जो वो इसको परसेंटेज में चेंज करना चाहूँ ना, तो मैं क्या करूँगा, आपको पता है परसेंट का मतलब क्या है, अपॉन में हंड्रेड। तो अपॉन में हंड्रेड मतलब अपॉन में हंड्रेड मतलब नीचे जो वो हंड्रेड से डिवाइड हो गया। तो देखिए कोई भी फ्रैक्शन है या कोई भी इक्वेशन है, आप जब अपनी मर्जी से तो हंड्रेड लिख नहीं सकते, लिख नहीं सकते तो नीचे तो हमने लिख लिया, डिवाइड तो कर दिया, तो आप क्या करो ना मल्टीप्लाई भी कर दो इसको बैलेंस करने के लिए, तो मल्टीप्लाई भी कर दिया। अब आप जो वो यहाँ पे समझिए कि हमने जो वो उसको परसेंटेज में चेंज करना है, और ये जो नीचे वन अपॉन हंड्रेड है ना, इस ये तो बन जाएगा परसेंटेज, ये जो नीचे रेड वाला हंड्रेड लिखा है ये तो चलो परसेंटेज हमने बना दिया क्योंकि हमें पता है बटा में सौ परसेंटेज होता है, ठीक है। अब यहाँ पे बचा तीन सौ, three multiply by hundred three hundred, और नीचे बचा फाइव, तो थ्री हंड्रेड को फाइव से करिए तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव, सिक्स होता है थर्टी, जीरो काट के ऊपर चिपका दो, सिक्सटी परसेंट। अब देखिए ये जो हमने सिक्सटी निकाला, ये क्या निकला है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। देखिए आपके जो वो पाँच में से तीन नंबर आए, ठीक है, लेकिन जब हमने परसेंटेज निकाली ना, वो जो वो सिक्सटी परसेंट आई। अब ये जो सिक्सटी परसेंट आई, इसका मतलब है कि आपने हंड्रेड में से सिक्सटी मार्क्स दिए। इसका सीधा सा मतलब ये है, मतलब कि अगर आपका पाँच नंबर का टेस्ट हुआ, लिए तो आपने तीन, लेकिन एक्चुअल में अगर मैं हंड्रेड में से बोलूँ ना, तो हंड्रेड में से मैंने आपने जो वो सिक्सटी मार्क्स दिए, ऐसे जो मैं बोल सकता हूँ। अब मेरे ख्याल से आप समझ गए कि आपको करना क्या है। अब देखिए एक्चुअल में थ्री अपॉन फाइव को मैंने सीधा ही परसेंटेज तो मैंने लगा लिया, किया क्या मैंने हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया। एक्चुअल में यही हुआ, हुआ तो वैसे बहुत कुछ है यहाँ पे जो कि मैंने बताया कि हंड्रेड से डिवाइड भी हुआ, फिर ए वाला जो हंड्रेड है नीचे डिवाइड हो रहा था, इसका मैंने परसेंटेज बना दिया जो अपनी मर्जी से नहीं आया है, ए ऐसे ही आया है। लेकिन आप इसको भूल जाइए अब थोड़ी देर के लिए, आप फिलहाल इतना सोचिए कि थ्री अपॉन फाइव में मल्टीप्लाई क्या किया हमने, सिर्फ हंड्रेड किया, बाकी परसेंटेज तो चिपका दिया। मतलब कि थ्री अपॉन फाइव को परसेंटेज में चेंज करने के लिए हंड्रेड में से लाने के लिए हमने हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया, बस इतना समझिए फिलहाल के लिए। अब देखिए आपकी जो वेटेज है वो जो वो कैसे आई है, अब मैं आ रहा हूँ उसी टॉपिक पे, अब मैं यहाँ पे उसी को निकाल लेता हूँ, मैं उसी पे ही आ रहा हूँ। देखिए आपने जो वो ये किसी का जो वो यहाँ पे पेपर है, आप जो वो यहाँ पे नाम तो नहीं है किसी का भी, लेकिन मार्क्स जो वो अच्छे लिए हैं। देखिए 50 में से 33, 47 बहुत अच्छे मार्क्स है पॉलिटिकल साइंस में, हिंदी में 38 है, कंप्यूटर साइंस में 40 है, तो अच्छे नंबर है बिल्कुल, ठीक है। इसमें कोई आ, मतलब कि बुरी बात नहीं है, अच्छे नंबर है, बहुत अच्छे नंबर है, ठीक है। अब देखिए आपने 50 में से 45 नंबर लिए, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। आपके जो वेटेज है ना वो 36 कैसे आई वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए आपको, क्योंकि देखिए ये कौन सा आ, कौन सा है, इंग्लिश वाला है, ठीक है। आपको बताया इंग्लिश में जब आपको असेसमेंट लगती है 10 नंबर की, अब ये 10 नंबर की असेसमेंट तो लास्ट में चिपका आएगा साथ में, लेकिन ये बोल रहा है कि अगर आपका 50 नंबर का पेपर हो गया, ठीक है, 50 नंबर का term-1 हो गया, 50 नंबर का term-2 हो जाएगा, फिर 10-10 नंबर की असेसमेंट चिपकानी है इसने दोनों टर्म में, तो ये तो 120 का हो जाएगा। इसलिए बोल रहा है ना, ये बोल रहा है कि अगर आपने 50 में से 45 लिए ना, तो क्योंकि हमने 10 नंबर की असेसमेंट भी लगानी है लास्ट में, इंग्लिश की बात हो रही है, बाकी इन फिजिक्स केमिस्ट्री जो भी है आपके दूसरे सब्जेक्ट उसमें जो वो प्रैक्टिकल भी होंगे, 10 नंबर के असेसमेंट तो सभी में होंगे, लेकिन कुछ में प्रैक्टिकल भी होते हैं, ठीक है। तो उसमें जो वो 30 में से फिर देखी जाएगी। तो अभी बोल रहा है कि अगर आपने 50 में से 45 ले ली ना, तो मैं जो वो क्या कर रहा हूँ कि इस 45 को जो वो ना 45 को मैं चेंज कर रहा हूँ 40 में से, मतलब कि अगर आपने 50 में से 45 लिए तो मैं इसको कैलकुलेट करके बताता हूँ कि आपने 40 में से कितने लिए होंगे, वो आया 36, ठीक है। अब देखिए, अब मैं वही कंसेप्ट वही है परसेंट का ही। देखिए हमने क्या किया था, 100 से मल्टी मल्टीप्लाई कर दिया था जब हमने जब वो उसको 100 में से बताया, जैसे 3/5 था ना, आपने 5 में से 3 लिए थे तो 5 में से 3 का मतलब है 100 में से आपने 60 लिए थे, तो हमने 100 में से 100 से मल्टीप्लाई कर दिया। अब बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे, यहाँ पे आपने 50 में से 45 लिए, तो क्या मैं इसको ऐसे लिख दूँ कि 50 में से 45 लिख सकता हूँ ना, बड़े आराम से लिख सकता हूँ, ठीक है। अब मल्टीप्लाई में क्या करूँगा मैं, देखिए वहाँ पे जो वो 100 से देखी जा रही थी क्योंकि हम परसेंटेज निकाल रहे थे, यहाँ पे हम वेटेज निकाल रहे हैं, और वेटेज कितने से निकालेंगे हम 40 में से, क्योंकि 10 नंबर की असेसमेंट जुड़ेगी, 50-50 का जो वो आपकी वेटेज रहेगी दोनों term-1 term-2 पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो वो किससे मल्टीप्लाई करना है, अब आप समझ गए होंगे कि 40 से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। अब आप इसको ऐसे भी सोच सकते हैं बिल्कुल कि आपके जो नंबर ना 45 आए, तो क्या इसको मैं ऐसे लिख दूँ कि इसको आप कैलकुलेट करके जो वो ये आ जाएगा 36, ठीक है। लेकिन मैं इसको थोड़ा सा और अपडेट कर देता हूँ, 45 मल्टीप्लाई, क्या मैं इसको ऐसे लिख दूँ 40 अपॉन 50 लिख सकता हूँ ना, इसके नीचे कुछ नहीं तो 1 है, बस इस 50 को जो मैंने यहाँ पे लिया क्योंकि बीच में मल्टीप्लाई है तो मैं कहीं भी इसको लिख सकता हूँ, मेरी मर्जी है ना। तो क्या मैं इसको 40 अपॉन 50 लिख दूँ तो 0 से 0 तो कैंसिल हो गया, और 4 अपॉन 5 को मैं क्या लिख दूँ, 4 अपॉन 5 को देखिए 0.8 लिख सकता हूँ मैं वैसे, ठीक है। तो मैं इसको ना 4 अपॉन 5 को कैलकुलेट करके यहाँ पे इसको इरेज कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए। यस, 4 अपॉन 5 आ रहा था ना, 4 अपॉन 5 का मतलब है 4 को आप डिवाइड करो 5 से, तो मैं कर देता हूँ 5 से, ठीक है। मैं खुद जो वो यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ ताकि आपको जो बिल्कुल बेसिक से अच्छे से समझ आए, ताकि आप, आपके जो कोई डाउट्स वो ना रहे बिल्कुल भी। जब क्योंकि छोटा है तो डेसिमल लगेगा, और यहाँ पे आ गया 40, और 8 5 जो होता है 40, तो 0.8।
इसका तीसरा मतलब ये हुआ क्योंकि हमारा आया था यहाँ पे फोर्टी फाइव अपॉन फिफ्टी, ठीक है, और हमने मल्टीप्लाई करना था इसको फोर्टी से, तो इसका आंसर आना चाहिए थर्टी सिक्स, ठीक है, ये थर्टी सिक्स आना ही चाहिए, ठीक है, कुछ भी हो जाए थर्टी सिक्स ही आना चाहिए। देखिए अब हमने क्या बोला, मैंने आपको बोला कि मैं इसको ऐसे लिख दूँ कि फोर्टी फाइव और फोर्टी अपॉन में फिफ्टी लिखता हूँ ना इसको, और इसको जब मैंने सॉल्व किया जीरो से जीरो कट गया और फोर अपॉन फाइव बन गया हमारा, फोर अपॉन फाइव क्या बन गया, जीरो पॉइंट एट बन गया था। तो क्या मैं इसको multiply by zero point eight लिख दूँ? लिख सकता हूँ बड़े आराम से, ठीक है। और अगर मैं जो इसको थोड़ा सा और, या मैं इसको ऐसे भी काट सकता हूँ वैसे, यहाँ पे वैसे दिख रहा है, मैं ऐसे ही जो आपको सॉल्व कर करके जो वो बता रहा हूँ ताकि आपको जो वो किसी दूसरे की जो वो जैसे वेटेज जो वो आप निकाल रहे हैं तो आप कुछ और जो वो मेथड लगा लें, ठीक है। आपको क्या करना है यहाँ पे सीधा ही जीरो पॉइंट एट से मल्टीप्लाई करना है। अगर आप जो वो कैलकुलेटर पर कर रहे हैं फोर्टी फाइव को जीरो पॉइंट एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका थर्टी सिक्स बन जाएगा। अगर आप इसको ही कैलकुलेट कर दें यहाँ पे कि फाइव से जो वो यहाँ पे काट दे फोर्टी फाइव को, फाइव नाइन जो होता है फोर्टी फाइव और नाइन और फोर बचा और नाइन फोर जा कितना होता है थर्टी सिक्स होता है, तो ये भी थर्टी सिक्स आ रहा है। और फोर्टी फाइव को जीरो पॉइंट एट से मल्टीप्लाई करेंगे वो भी थर्टी सिक्स ही आएगा। देखिए फोर्टी फाइव जीरो पॉइंट एट कहाँ गया calculator, forty five multiply by point eight, तो देखिए थर्टी सिक्स आ गया है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि जो भी हमने यहाँ पे कैलकुलेशन की वो जो वो बिल्कुल सही आ रही है, ठीक है। तो ऐसे जो हम लोग वेटेज निकाल रहे हैं, अब आप समझ गए होंगे कि अगर जो वो मैं फिफ्टी, मेरे जो वो फिफ्टी में से थर्टी थ्री आए तो ये ट्वेंटी सिक्स कैसे बना होगा, ठीक है। अब देखिए ए किसके नंबर है, ए हिस्ट्री के नंबर है, तो हिस्ट्री में मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए कि आपके जो वो टेन नंबर असेसमेंट के होंगे, तो इसने थर्टी थ्री अगर फिफ्टी में से लिए तो फोर्टी में से ट्वेंटी सिक्स लिए, ठीक है। तो क्या मैं इसको ऐसे लिख दूँ कि आपने थर्टी थ्री लिए और थर्टी थ्री मल्टीप्लाई बाई कितना, zero point eight, zero point eight जो वो कहाँ से आया होगा, क्योंकि हमने इसको अपडेट कर दिया था फॉर्मूले को ही, थर्टी थ्री अपॉन में फिफ्टी, ये आपके फिफ्टी में से थर्टी थ्री नंबर लिए थे आपने, ठीक है। और इसको फोर्टी में से जो वो वेटेज निकालिए तो फोर्टी से इसको मल्टीप्लाई कर दो और forty upon fifty zero point eight होता है, thirty three multiply by zero point eight, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स बनेगा। अब देखिए आप बोलेंगे ट्वेंटी सिक्स नहीं आएगा, बिल्कुल भी ट्वेंटी सिक्स नहीं आने वाला। देखिए कैसे, थर्टी थ्री को मैं जीरो पॉइंट एट से मल्टीप्लाई करने वाला हूँ, थर्टी थ्री को जीरो पॉइंट एट से, तो मैं कैलकुलेट करता था थर्टी थ्री को जीरो पॉइंट एट से, अब देखिए ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फोर आ रहा है, याद रखिए ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फोर आ रहा है, तो ट्वेंटी सिक्स अपॉन फोर, आप बोलेंगे यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स कैसे आ गया, ट्वेंटी सिक्स, इसको भी आप समझिए ट्वेंटी सिक्स अपॉन फोर आ रहा है। अभी बोल रहा है ना कि ट्वेंटी सिक्स अपॉन में, सॉरी अपॉन नहीं point four, twenty six point five अगर आए तो इसका मतलब ट्वेंटी सिक्स एंड हाफ। अब आप हाफ तो नहीं लिख सकते डेसिमल में, क्यों लिखना है यहाँ पे। अब आप ये बोल रहा है कि अगर आधे ले लिए ना तो आप अब अगला ही नंबर ले लो, मतलब कि ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फाइव होता तो ट्वेंटी सेवन ले लेना था इसने, अगर क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फोर आ रहा है, आपकी किस्मत खराब है, ट्वेंटी सिक्स पॉइंट फाइव आ जाता तो ट्वेंटी सेवन हो जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो इसका मतलब है आपके जो वो ए पॉइंट वन जो वो कम नंबर आ गए, इसलिए इसने पिछले वाला ही उठा लिया ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। तो आई होप आप समझ गए होंगे कि अगर यहाँ पे होता है ट्वेंटी सिक्स पॉइंट सिक्स तो ये ट्वेंटी सेवन कर देता सीधा ही, ठीक है। तो ऐसे जो वो ये कैलकुलेट करके जो वो ये बने हैं, ठीक है। तो आई होप आप समझ रहे होंगे कि क्या मैं बोलना चाह रहा हूँ। अब देखिए अब आप समझ गए परसेंटेज वो कैसे निकालेंगे, वेटेज कैसे निकालेंगे, ठीक है, वेटेज कैसे बनी। हाँ, इस बात का ध्यान रखें थोड़ा, जैसे कंप्यूटर है मान लो लास्ट में आप बोलेंगे फिफ्टी में से फोर्टी आया ना, तो यहाँ तो बहुत कम नंबर हो गए, जबकि हमारे यहाँ पे दस ही नंबर कम है और यहाँ पे ट्वेंटी फोर कैसे हो गए, सबसे कम हो गए। यहाँ पे एक्चुअल में ना टेन नंबर की जो वो प्रैक्टिकल है और टेन नंबर की असेसमेंट है, इंटरनल असेसमेंट, प्रैक्टिकल भी लिखा है, देखिए I N internal assessment. तो इसका मतलब है ये जो वो आपने फिफ्टी में से फोर्टी तो लिए, लेकिन यहाँ पे ये थर्टी में से बता रहा है फिर, ठीक है। तो इसका मतलब यहाँ पे क्या किया इसने, फोर्टी लिया आपने फिफ्टी में से और मल्टीप्लाई थर्टी किया, ठीक है, जीरो से जीरो कट गई, फिर थ्री अपॉन फाइव को आप डेसिमल में चेंज कर दो, उससे मल्टीप्लाई कर दो, फिर आ जाएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। अब देखिए, अब बहुत सारे बच्चों का ये तो डाउट क्लियर हो गया होगा कि वेटेज वो कैसे निकली, ठीक है। अब एक बात समझते हैं कि आपको जो वो डाउट होता है कि यार हम पास कितने नंबर से होंगे, ठीक है, तो उसका मैं एक ही आपको लास्ट फार्मूला बताने वाला हूँ कि कैसे आप इसको कैलकुलेट करेंगे। देखिए आपको बताएँ कि आपको जो है ना थर्टी थ्री परसेंट जो वो चाहिए होते हैं पास होने के लिए। थर्टी थ्री परसेंट का मतलब है, फिर से परसेंट का मतलब है hundred thirty three upon hundred, मतलब कि हंड्रेड में से आपको थर्टी थ्री तो चाहिए होते हैं। अब देखिए परसेंट का मतलब क्या है, हंड्रेड अपॉन में हंड्रेड, ठीक है, इसका मतलब है आपको थर्टी थ्री तो चाहिए ही, हंड्रेड में से थर्टी थ्री चाहिए। तो अब जो वो आपको फोर्टी में से कितने चाहिए, तो आप निकाल लो ना फोर्टी थ्री, फोर्टी का थर्टी थ्री परसेंट, ठीक है। तो फोर्टी जब भी परसेंट देखो, फोर्टी नंबर, फोर्टी का थर्टी थ्री परसेंट कितना होता है, फोर्टी का चलिए थर्टी थ्री ना लेकर के ना आप थर्टी फाइव ही ले लो, ठीक है, कम क्यों रखने हैं, मतलब पूरे ही क्यों लेने हैं, आप सोचिए ना थोड़ा सा कि ज़्यादा नंबर आ जाए, ठीक है। तो फोर्टी का ना थर्टी फाइव परसेंट निकालेंगे, ठीक है। वैसे मुझे लगता है कि थर्टी फाइव ही जो वो आपके पास होने के लिए चाहिए होंगे, ठीक है। तो फोर्टी का थर्टी फाइव का मतलब कि मल्टीप्लाई थर्टी फाइव अपॉन हंड्रेड, तो आप ऐसे कैलकुलेट कर लो, फिर जीरो से जीरो कैंसिल है, यहाँ पे पाँच से काट दो, फाइव टू जा और फाइव सेवन जा, और टू से फोर कट गया, टू टू जा फोर और सेवन टू जा फोर्टीन, ठीक है। तो फोर्टीन आ रहा है। अभी फोर्टीन कैसे आया, देखिए मैंने बोला कि आपके जो वो फोर्टी का आपने निकाला थर्टी फाइव परसेंट, तो वो कितना आ रहा है यहाँ पे, forty multiply by thirty five upon hundred, तो वो आ रहा है कितना, कितना आया था मेरे ख्याल से, मैं भूल गया एकदम से ही, ठीक है। यहाँ पे ट्वेल्व फोर्टीन आ रहा था मान लो, ठीक है, फोर्टीन। तो यहाँ पे अगर फोर्टीन, हाँ फोर्टीन ही आ रहा था क्योंकि सेवन से कट गया था ना, तो अगर ये फोर्टीन आ रहा है इसका मतलब है आपको फोर्टी में से ना फोर्टीन नंबर चाहिए। अगर आपके फोर्टीन नंबर नहीं आए ना term-1 के, अगर आपके मान लो बारह नंबर आए ना, तो अगली बार जो आपको कितना लेना पड़ेंगे, फोर्टीन नहीं लेना पड़ेंगे, इसमें दो और जोड़िए क्योंकि इसमें दो कम है, तो आपको अगली बार जो है ना सिक्सटीन नंबर लेना पड़ेंगे। तो ऐसे आप कैलकुलेट करिए, वो आप खुद करिए, ठीक है। हाँ ध्यान रखिए थर्टी फाइव परसेंट जब वो नहीं आए तो आपको असेसमेंट कैसे लगेगी फिर। बहुत सारे बच्चों का यही डाउट है कि प्रैक्टिकल असेसमेंट के नंबर जुड़ जाएंगे कि नहीं जुड़ेंगे। अरे भाई ये जुड़ गए ना तब तो आप पास हो ही गए, ठीक है। लेकिन आपके जो है ना फिफ्टी में से, अच्छा फिफ्टीन में से फिफ्टी में से कितने चाहिए आपको, फिफ्टी में से थर्टी थ्री परसेंट जब वो सेवनटीन होता है तो कम से कम फिफ्टीन में से फिफ्टी में से सेवनटीन तो आने चाहिए। लेकिन एक नंबर ज़्यादा लीजिए, ठीक है, 18 नंबर जो आपके 15 में से होने चाहिए। तो चलो यहाँ तो बिल्कुल अच्छे नंबर है, एक और था मेरे पास यहाँ पे, हाँ यहाँ पे देखिए बहुत कम नंबर है, यहाँ फिफ्टीन, फिफ्टी में से ना 40 नंबर फेल हो गया, 50 में से 12 नंबर है फेल हो गया, ठीक है। इन दोनों सब्जेक्ट में इसको अगली बार जो वो मेहनत करना पड़ेगी, तभी तो बोर्ड ने बोला है कि आपको अगर इस टर्म में कम है ना, अगले टर्म में इंप्रूवमेंट कर सकते हो, फिर वो दोनों ऐड होंगे तब जो वो आपके फिर 50 50 कितना होगा, वेटेज बने 100 की, तो 100 में से ना आपको फिर 35% तो चाहिए ही, कम से कम 35%। तो ऐसे ना आप खुद कैलकुलेट करिए फिर कि कैसे जो आप वेटेज निकली, ठीक है, ये 8 कैसे आया, कैसे हम कैलकुलेट करेंगे। हाँ अगर आप यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं कि 30 में से, तो क्योंकि ये 30 में से, सॉरी ये जो वो मान लो 40 में से आए, तो 40 का ना 35% निकाल लो, 40 मल्टीप्लाई 35 अपॉन 100, फिर देखिए यहाँ पे कितना बन रहा है और आपके कितने आए हैं, और आप देखिए फिर कितना कम है और अगले टर्म में कितना लेने की ज़रूरत है, फिर वो आप खुद कैलकुलेट करिए ना, ठीक है। तो मुझे लगता है कि बहुत कुछ मैंने आपको बताया, तो आपको जो वो मुझे लगता है कि इसके बाद भी कोई एक डाउट भी नहीं होना चाहिए। फिर भी मैं बोलता हूँ कि अगर आपको कोई भी डाउट है ना, तो आप जो वो व्हाट्सएप पे तो बहुत सारे मैसेज आते रहते हैं, ठीक है, तो व्हाट्सएप पे रिप्लाई नहीं कर पाऊँगा, लेकिन कर सकते हैं व्हाट्सएप पे भी। अगर आपने वो पिछले वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसको मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, उसको देख लीजिए, उसमें मैंने नंबर भी बताया था, उसमें आप व्हाट्सएप में नंबर मतलब कि नंबर देख करके आप बता सकते हैं, बोल सकते हैं कि ऐसे जो वो इसमें कुछ और कुछ और डाउट है तब पूछिएगा। अदरवाइज़ अगर आपने ये वीडियो देख ली है तो आपका मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं होना चाहिए। आपको खुद प्रैक्टिस करनी चाहिए, खुद देखना चाहिए कि परसेंटेज कैसे निकलेगी, कैसे जो वेटेज निकलेगी, कितने जो हमें चाहिए पास होने के लिए, कितने कितने अगले टर्म में लेना पड़ेंगे, ठीक है, कितने 90% करने, कितने 95 लेने के लिए कितना मेहनत करना पड़ेगी, वो सभी जो आप खुद कैलकुलेट करेंगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है। तो okay, thank you and next अगर आपके पेपर अभी बच गए हैं तो उस पेपरों के लिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक।